नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Arvind Namdeo. मैं Shivalaya Hospital कोलार Bhopal में पेट एवं लिवर रोग विशेषज्ञ के रूप में पिछले 10 वर्षों से कार्यरत हूं। ये वीडियो जो हम बना रहे हैं ये हमारे पिछले वीडियो के कंटिन्यूशन में है, जिसमें हमने pancreatitis क्या होता है, pancreas क्या होता है, उसके कारण और उसके जो मैकेनिज्म है उस पर बात की थी। आज हम उस वीडियो के आगे कंटिन्यू करेंगे कि जो pancreatitis है ये बेसिकली कैसे हम पहचानें pancreatitis, यानी कि उसके सिम्टम्स क्या होते हैं और उसका ट्रीटमेंट क्या है। तो जैसे मैंने बताया कि pancreatitis जो है इसके सिम्टम में ये बहुत ही एक गंभीर बीमारी है, क्योंकि इसका दर्द जो है वो one of the most severe pain होता है, बहुत ही गंभीर पेन होता है, बहुत ही सीवियर पेन होता है। और जनरली ये पेट के ऊपरी हिस्से से शुरू होता है जो बैक यानी पीठ तक रेडिएट करता है। साथ ही साथ अगर ये ज़्यादा अटैक तगड़ा हो तो इसके साथ ही इंटेस्टाइन और पेट के आसपास सब जगह सूजन आ जाती है, जिससे आंत की चाल रुक जाती है, पेट में फूलना आ जाता है, उल्टियाँ होने लगती हैं। जनरली मरीज़ को ऐसे में अस्पताल आना ही पड़ता है। सिम्टम्स में जैसे मैंने बोला पेन सबसे कॉमन है। It depends कि अटैक कितना तगड़ा था और वो डिपेंड करता है कारण पे। तो यदि स्टोन्स है, छोटे से स्टोन है, अटके और निकल गए, जैसे मैंने बताया था कि गॉल स्टोन्स हैं, अगर वो अटका और निकल गया तो एक हल्का सा अटैक आके भी रुक सकता है, लेकिन वो स्टोन अगर आके फंस गया तो पेन बहुत ज़्यादा होगा और लगातार बना रहेगा। कभी कभी स्टोन फ्लोटिंग भी रहते हैं कि आते हैं, ब्लॉक होते हैं, प्रेशर घटता है तो ऊपर चले जाते हैं, फिर आते हैं, तो रिकरेंट पेन एब्डोमेन भी हो सकता है। ऐसे ही अल्कोहल डिपेंड करता है कि कितना बिंज ऑफ अल्कोहल लिया, उससे कितना टॉक्सिन बना और कितना उसने डैमेज किया। तो सीवियरिटी ऑफ पेन जो है that varies. Generally बहुत सीवियर पेन होता है जो इंटरमिटेंट हो सकता है और कभी-कभी कंटिन्यूस पेन भी हो सकता है। इसके अलावा जो है पेन के अलावा पेशेंट को नौशिया होता है, उल्टियाँ होने लगती हैं और पेट फूलने लगता है। पेशेंट को थोड़े समय बाद अगर ये बहुत सीवियर नेक्रोटाइजिंग पेन हुआ तो स्थिति और गंभीर हो सकती है, जिसमें मल्टी ऑर्गन फेलियर तक में पेशेंट जा सकता है। सूजन के चलते बीपी लो हो जाता है, ब्लड प्रेशर गिरने से किडनी, लिवर और हार्ट, इवन सांस में तकलीफ भी हो सकती है। पूरे शरीर में भी मतलब उनको सूजन जैसी आ सकती है। और यदि सही समय पे इलाज ना लिया जाए, सही समय पे उनको इंटरवेंशंस ना हो तो ये जानलेवा भी हो सकता है। तो मतलब it is it is very well known कि pancreatitis, acute severe pancreatitis can kill patient within hours. ये घंटों में ही पेशेंट की जान भी ले सकता है।
इसके उलट जो है pancreatitis एक जो दूसरा टाइप है उसको हम chronic pancreatitis बोलते हैं, जो अगेन यही प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर होते हैं। शराब होता है, हेरिडिटरी होती है, ट्रॉपिकल pancreatitis होती है, कुछ मेडिसिन होती हैं, तो इनमें जो है chronic pancreatitis हो जाती है। शराब पीने वालों में पता भी नहीं चलता, लेकिन धीरे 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 उनका pancreas जो है वो फाइब्रोज होने लगता है, उसमें स्टोन्स बनने लगते हैं और उसके हल्के हल्के अटैक आते हैं, जो समय के साथ फ्रीक्वेंसी ऑफ अटैक्स बढ़ती जाती है और इसको फिर हम chronic pancreatitis बोलने लगते हैं। तो एक होता है acute pancreatitis, एक होता है chronic pancreatitis. Acute mild moderate severe हो सकता है। जनरली अगर कारण का इलाज ठीक से कर दिया जाए, शराब पीनी बंद कर दी जाए या स्टोन है तो उसका ऑपरेशन करा लिया जाए, दवाइयाँ ना खाई जाएँ जिनसे ये होता है, इसके अलावा इन्फेक्शन से बचा जाए, तो जनरली acute pancreatitis के बाद दोबारा अटैक्स नहीं आते हैं। Chronic pancreatitis जो है again it depends on cause, जैसे कि शराब पीने वाला नहीं छोड़ रहा है, बार बार पी रहा है और उसको हल्के हल्के अटैक आ रहे हैं, तो धीरे धीरे डैमेज होता है pancreas में, हर बार वो डैमेज जो है फाइब्रोसिस कराता है और परमानेंट चेंजेस pancreas में आने लगते हैं, जिसको कि हम chronic pancreatitis बोलते हैं। अब ये जो chronic pancreatitis है, जैसा मैंने बोला कि pancreas जो है जूस बनाता है और इंसुलिन बनाता है, ग्लूकागॉन बनाता है, तो समय के साथ जो है चूंकि फाइब्रोज हो रहा है, pancreas का पैरेन्काइमा जो सेल्स हैं वो डैमेज हो रहे हैं, तो मरीज को फिर काफ़ी समय बाद, जनरली ये टाइम देता है, जनरली जब तक pancreas का फंक्शन थर्टी परसेंट से कम नहीं हो जाए तो ये दूसरे सिम्टम्स नहीं आते हैं, लेकिन अगर डैमेज ज़्यादा हुआ तो फिर पेशेंट को जो है पैनक्रियाटिक जूस की डेफिशिएंसी होगी, जिसके कारण उसको माल एब्जॉर्प्शन होगा, यानी कि खाना नहीं पचेगा। खाना ना पचने की स्थिति में मरीज को दस्त लगने लगेंगे, जनरली वो फैटी लूज मोशंस होते हैं और वो माल एब्जॉर्प्शन सिम्टम्स कहलाते हैं pancreatitis के। इसके अलावा जब pancreas बहुत ज़्यादा नेक्रोज होके या फाइब्रोज होके छोटा हो गया है तो उसमें जो इंसुलिन है वो कम बनेगा, तो इंसुलिन कम बनने की स्थिति में मरीज को फिर शुगर होने लगेगी, डायबिटीज़ हो जाएगी उसे, जो ब्रिटल डायबिटीज़ होती है, जो दवाइयों से ठीक नहीं होती, जनरली उसमें फिर आपको इंसुलिन ही लेने पड़ते हैं। तो जो सिम्टम्स है वो डिपेंड करते हैं कि सीवियरिटी क्या है, एक्यूट है, क्रॉनिक है, और क्रॉनिसिटी में कितना पैरेन्काइमा लॉस हो चुका है। तो पेशेंट को हल्का पेट दर्द भी हो सकता है, हल्का यानी कि mild attack but pain severe होगा, ठीक है, तो उसको पेन हो सकता है, उसको साथ में अगर pancreatitis का सूजन आई तो उल्टियाँ होंगी, आ, पेट फूलना हो सकता है, बहुत सीवियर अटैक आया तो साथ में उसको कॉम्प्लिकेशंस होंगे, मल्टी ऑर्गन फेलियर हो सकता है, लंबे समय तक अगर पाँच सात दिन निकले और उसमें on top of that necrosis में इन्फेक्शन हो गया तो सेप्सिस हो सकता है। जनरली ये पेशेंट आईसीयू में लैंड करते हैं। इसके अलावा जो है अगर chronic pancreatitis है तो पेशेंट को माल एब्जॉर्प्शन होगा या उसको साथ में डायबिटीज़ होगी, शुगर होने लगेगी। तो ये तो बात हुई पेशेंट को सिम्टम्स की। अब ट्रीटमेंट क्या करें, तो ट्रीटमेंट में ये समझें कि जब भी एक्यूट अटैक ऑफ pancreatitis होता है तो तुरंत पेशेंट को हॉस्पिटल ही जाना चाहिए, क्योंकि उसको सबसे सिंपल है उसका खाना पीना बंद करके pancreas को रेस्ट देना होता है। अगर हम कुछ भी खाएंगे पिएंगे तो pancreas को काम और जो है गैस्ट्रिक जूस, पैनक्रियाटिक जूस बनेगा ही बनेगा और उसमें स्ट्रेस होता है। तो जनरली pancreas में क्योंकि अब सूजन है तो उसमें हमें उसको रेस्ट देने के लिए उसको एनबीएम यानी मुंह से खाना पीना बंद कर देते हैं।
मुंह से खाना पीना बंद करने के साथ साथ बॉडी को सपोर्ट चाहिए तो उसको पूरा बाकायदा fluids, एनर्जी के लिए ग्लूकोज, ये सब चीज़ें साथ में सपोर्ट, और डिपेंडिंग अपॉन सीवियरिटी आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि अगर मल्टी ऑर्गन फेलियर है, इम्पेंडिंग फेलियर है, तो उसके हिसाब से उसको केयर पूरा मॉनिटरिंग के साथ में दूसरी मेडिसिन, एंटीबायोटिक देना है नहीं देना वो तय होता है। इसके अलावा यदि पेशेंट chronic pancreatitis का है तो उसको कुछ रेगुलर मेडिसिन खानी होंगी, जो कि उसको बेसिकली एंजाइम सप्लीमेंट्स होते हैं, पेन है तो पेन किलर्स लेने पड़ते हैं, और मोस्ट ऑफ द टाइम इसमें इंटरवेंशंस की ज़रूरत तब पड़ती है जब कॉम्प्लिकेशंस के साथ में वहाँ कोई फ्लूइड कलेक्शन या इन्फेक्शन या पस पड़ जाए, तो फिर इसमें एंडोस्कोपिकली या रेडियोलॉजिकली या सर्जिकल इंटरवेंशन की ज़रूरत भी पड़ती है। तो हमें समझना ये है कि जो pancreatitis है ये स्पेक्ट्रम ऑफ सिम्टम्स लेके आती है, इसके कॉजेज भी कई होते हैं और साथ ही साथ इसका ट्रीटमेंट भी एक पूरा स्पेक्ट्रम होता है। मतलब अगर हल्का है तो आप खाना पीना बंद कर दे तो उसमें भी आराम आ जाता है, थोड़ा ज़्यादा है तो खाना पीने के साथ में एडमिट होकर सपोर्ट चाहिए होता है, और ज़्यादा है तो आईसीयू केयर भी लगती है, कॉम्प्लिकेशन साथ में होंगे तो दवाइयाँ भी लगेंगी और साथ में इंटरवेंशन की ज़रूरत भी होगी, और यदि और गंभीर स्थिति बनती है तो सर्जरी की भी आवश्यकता पड़ सकती है। तो pancreatitis अपने आप में एक गंभीर बीमारी है जो लंबे समय तक भी चल सकती है और इसके कारण बहुत कॉमन है। गॉल स्टोन्स यानी गॉल ब्लैडर पे पथरियाँ जो सबसे कॉमन कारण है, उसके साथ साथ शराब, और इसको लोग समझ नहीं पाते हैं लेकिन ये सोसाइटी में बहुत ज़्यादा है और हम अपनी ओपीडी में और हॉस्पिटल्स में डेली pancreatitis के पेशेंट्स देखते रहते हैं। आई होप ये वीडियो आपको कुछ हद तक मदद करेगा समझने में, और इससे बचने का तरीका जो है pancreas का या pancreatitis का सबसे आसान है। Healthy lifestyle, no alcohol, health screening. अगर सोनोग्राफी एक सिंपल कर ले और स्टोन्स आपको पहले ही पकड़ में आ जाए तो उसमें इंटरवेंशन कराइए। नो सेल्फ मेडिकेशन, क्योंकि दवाइयाँ बहुत कॉमनली pancreatitis करती हैं। इसके अलावा जो है अगर हम अपनी इम्यूनिटी अच्छी रखें तो इन्फेक्शन से बच सकते हैं। आई थिंक ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। इसके बाद भी अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। I will be very happy to answer you. नमस्कार।